नमस्कार, जय हिंद। पूर्व सैनिकों के लिए SSC CHSL 2024 की किस तरह से फॉर्म फिलअप किया जाएगा, पूरे डिटेल्स में देखेंगे क्या वैकेंसी है और क्या क्या उसमें टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उसके नोटिफिकेशन को देखेंगे। इसके अलावा DEPENDENTS के लिए आज हम चर्चा करेंगे Manipal academy of higher education, इसमें उनके लिए क्या छूट है, क्या CONCESSION है, पूरे डिटेल्स में चेक करेंगे। तो चलिए अभी जो वैकेंसी का देख लेते हैं, अभी क्या वैकेंसी में अभी आया है पूर्व सैनिकों के लिए। अभी देखिए ये जो SSC combined higher secondary level CHSL ten plus two examination 2024 है, इसमें पूर्व सैनिक तो भर ही सकते हैं, अगर DEPENDENTS भी हैं और सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो वो भी इसको भर सकते हैं, लेकिन यहाँ DEPENDENTS के लिए कोई भी एक्स्ट्रा RESERVATION यहाँ पे नहीं दिया हुआ। लेकिन आपको क्या लगता है, क्या यहाँ पे RESERVATION DEPENDENTS के लिए होना चाहिए था, जैसे पंजाब और हरियाणा के गवर्नमेंट जॉब्स में होता है उस तरीके से अगर यहाँ भी इस SSC में भी इस लेवल पे भी अगर DEPENDENTS के लिए अगर RESERVATION मिलता तो एक अच्छा, मतलब एक अलग का मतलब इसमें फैसिलिटी मिल जाता, एक मिलना चाहिए भी था। आपको क्या लगता है, आप कमेंट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ एप्लीकेशन, इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन कब से है, 8 अप्रैल 2024 से चालू है। इसका लास्ट डेट है 7 मई 2024। अब इसके जो पेपर 1 होंगे वो जून जुलाई 2024 के शेड्यूल्ड हैं, जो जून, जून और जुलाई में होंगे। और पेपर 2 का अभी एज पर शेड्यूल, आप उसको शेड्यूल जो है SSC के वेबसाइट पे जाके वहां चेक कर सकते हैं। मिनिमम एज है जो जनरल कैंडिडेट्स हैं, जो नॉन एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए 18 से 27 साल है। इसमें भी एज रिलैक्सेशन है, नीचे हम लोग देखेंगे क्या क्या इसमें एज रिलैक्सेशन है, उसको डिटेल्स पे चेक करेंगे। एज रिलैक्सेशन एक्स सर्विसमैन के लिए भी है और यहाँ जो टोटल पोस्ट है वो है 3712। ये भी टेंटेटिव है, घट बढ़ सकता है, बढ़ भी सकता है। तो एज पर ये जो इस नोटिफिकेशन के अनुसार 3712 में एक सर्विसमैन के लिए 371 पोस्ट यानी 371 पोस्ट रिजर्व है, क्योंकि ये ग्रुप सी की पोस्ट है, 10% इसमें RESERVATION है एक सर्विसमैन के। इसमें जो बेसिक पोस्ट हैं, कौन-कौन से इसमें यहाँ पे पोस्ट हैं और उनकी क्या सैलरी रहेगी, उसको पहले एक बार हम लोग ओवरव्यू देख लेते हैं। यहाँ लोअर डिवीजन क्लर्क होगा, एलडीसी और जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट, दोनों नाम अलग है लेकिन वो क्लरिकल वर्क है, क्लरिकल जॉब है। इसमें जो, जो सैलरी रहेगा वो पे लेवल 2 का रहेगा, रुपीज उन्नीस हजार नौ सौ से तिरसठ हजार दो सौ। उसके बाद postal assistant PA sorting assistant, जिसमें पोस्ट ऑफिस क्लर्क इसको बोल सकते हैं, जो पोस्ट ऑफिस में काम करना है, ये है। उसके बाद जो तीसरा वैकेंसी है वो है डाटा एंट्री ऑपरेटर्स का। इसमें पे लेवल 4 और लेवल 5 का इसमें सैलरी है।
तो ये थोड़ा इसमें सैलरी वाइज भी देखा जाए तो थोड़ा सा ठीक ठाक है, क्योंकि ये लेवल फोर है और जो लोअर डिवीजन क्लर्क एलडीसी और जेएसए के लिए करते हैं तो उसमें लेवल टू का सैलरी रहेगा। क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो इसमें टेन प्लस टू इंटरमीडिएट होना चाहिए। अगर अपियरिंग है सेकेंड ईयर में है तो वो भी एग्जाम को अपियर कर सकते हैं। अभी देखिए यहाँ पे इंक्लूडिंग एक्स सर्विसमैन, यानी अगर एक्स सर्विसमैन भी इसके लिए अप्लाई करते हैं तो उनको टेन प्लस टू होना अनिवार्य है और तभी जाके वो ये एग्जाम को फिल कर सकते हैं। यहाँ कुछ और भी जानकारी है, अगर कैंडिडेट इंडिया से कहीं भी किसी भी स्टेट से तो फिल कर ही सकते हैं, एक सर्विसमैन भी अगर हैं तो ऑल इंडिया से, पूरे भारत से किसी भी स्टेट से ऑनलाइन इसको फिल कर सकते हैं। एप्लीकेशन फील इसमें फी इसमें नहीं है। इसके अलावा नेपाल से भी कैंडिडेट भर सकते हैं फिल, इसको एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं, और भूटान से भी इसके, इसका एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं। भूटान के नागरिक भी जो हैं, जो कैंडिडेट हैं, वो भी इसमें फिल कर सकते हैं। तो ये क्लैरिटी आ गया। हमारे पास नेपाल के पूर्व सैनिक कॉल कर, मतलब कमेंट कर रहे थे कि क्या इसमें हम फिल कर सकते हैं, तो यस, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जॉब है खास करके SSC के, उसमें आप इसमें एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं। एज लिमिट जो है उसका ये है, कट ऑफ डेट है एक अगस्त 2024। Age limit as on eight एक अगस्त 2024। इसमें क्या नोटिफिकेशन, इसमें क्या छूट है वो पैरा फाइव ऑफ नोटिफिकेशन में दिया हुआ है। तो पैरा फाइव ऑफ नोटिफिकेशन में एक बार हम चलते हैं और यहाँ हम लोग देखते हैं कि इसमें जो एज का जो छूट है, यहाँ देखिए पैरा फाइव है, इसमें एज लिमिट एज ऑन एक अगस्त 2024 का इसमें रेफरेंस दिया हुआ है और इसमें कहाँ कहाँ छूट है वो आप इसमें देख सकते हैं, कौन कौन से कैटेगरी के लिए। अब ये जो जनरल कैंडिडेट है उसके लिए आप एस सी एस टी पाँच साल, उसी तरीके से ओबीसी तीन साल, और इसमें जो एक्स सर्विसमैन के अलावा जो डिसेबल्ड हमारे एक्स सर्विसमैन हैं उनके लिए भी अप टू आठ साल तक इसमें छूट है एज में। तो यहाँ देखिए ठीक ठाक छूट भी मिल रहा है यहाँ पे। उसके बाद जो डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन उनके लिए तो एक अच्छा मौका है, क्योंकि हमारे पास डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन की तरफ से भी कमेंट आया था कि हम क्या इसमें फील कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, तो उनके लिए एक अच्छा जॉब अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे। तो वो जैसे बैंकिंग जॉब्स हैं, क्लरिकल लेवल का जो बैंकिंग जॉब्स आते हैं उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, SSC के जो ये सब जो जॉब्स हैं ये आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आप बाकी जो डिटेल्स हैं, आप एज के लिए जो भी आपको रिलैक्सेशन चाहिए वो पैरा फाइव में दिया हुआ है, आप उसको पूरा रेफर कर लेंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने नोटिफिकेशन में और देखते हैं आगे का क्या है। अब देखिए इसमें अगर आपको डाटा एंट्री ऑपरेटर में अप्लाई करना है तो आपके पास ten plus two science with maths होना चाहिए, तभी आप data entry operator oblique data entry grade A के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप नहीं है, साइंस से नहीं है, कोई बात नहीं, आप जो दूसरे जो पोस्ट हैं लोअर डिवीजन क्लर्क और पोस्टल असिस्टेंट बाकी के लिए कर सकते हैं, यानी डाटा एंट्री को छोड़ के बाकी ये जो दोनों पोस्ट हैं इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। आप आर्ट से भी हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं।
अब एप्लीकेशन फ़ी इसमें एक्स सर्विसमैन और वुमेन कैंडिडेट के लिए नील है। बाकी जो भी कैंडिडेट्स हैं किन किन को इसमें छूट है, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। नोटिफिकेशन में नीचे इसका लिंक दिया हुआ है। अब हम आते हैं जो मेन, इस जो एग्जाम को SSC CHSL को क्रैक करने के लिए आपको दो चीजें ध्यान देना होगा। सबसे पहला है स्कीम ऑफ एग्जाम, किस तरह से ये एग्जाम कंडक्ट होते हैं और इसका एग्जाम का पैटर्न क्या है वो जानना जरूरी है, और दूसरा इसका सिलेबस क्या है। दो चीज अगर आपको समझ में आ गया और दो चीज की आप अगर फोकस किए तो ये एग्जाम आपके लिए क्रैक करना आसानी रहेगा। तो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन में कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में इसमें दो टीयर में एग्जाम होगा, तो टू टीयर्स में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे टीयर वन में, यानी फेज वन का जो एग्जाम होगा उसमें क्या-क्या पूछे जाएंगे और क्या-क्या उसमें होंगे, उसका पैटर्न क्या होगा। तो फेज वन का जो पैटर्न होगा उसमें इंग्लिश लैंग्वेज बेसिक पूछे जाएंगे, 25 क्वेश्चंस होंगे, 50 नंबर के, 60 मिनट दिए जाते हैं पूरे एग्जाम्स के लिए, यानी टोटल 100 मार्क्स के होंगे और 60 मिनट आपको एग्जाम में जो टाइम है वो मिलेगा। जनरल इंटेलिजेंस रहेगा 25 क्वेश्चन, उसके बाद क्वांट के क्वेश्चंस होंगे, बेसिक अरिथमेटिक स्किल को चेक किया जाएगा, ये 25 नंबर के होंगे, और जनरल अवेयरनेस 25, यानी टोटल सबका जो वेटेज अगर देखा जाए इंग्लिश, जीके जीएस, मैथ्स और जनरल अवेयरनेस, ये सबका इसमें वेटेज एक ही है, यानी चारों का वेटेज एक है, 25-25 नंबर के होंगे, 25-25 क्वेश्चंस होंगे, टोटल क्वेश्चन 100 होंगे, मार्क्स इसमें 200 होंगे, क्योंकि एक क्वेश्चन दो नंबर का, इसमें एक क्वेश्चन में दो नंबर होंगे, टाइम इसमें 60 मिनट दिया जाएगा। यानी अभी देखिए जो ये जो धीरे धीरे जो बैंकिंग अभी आपको पिछले जो SSC के एक, एक, एक आध साल से आप देख रहे होंगे कि जो SSC ने भी अपना जो एग्जाम पैटर्न बैंकिंग पैटर्न की तरफ शिफ्ट करना शुरू कर दिया है। इन्होंने अपना धीरे धीरे बैंकिंग पैटर्न की तरफ शिफ्ट होना शुरू, पहले वाला बात नहीं रहा अब। उसके बाद क्या है, इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है, यानी हर एक गलत आंसर पे आपके हाफ नंबर कट जाएंगे, ठीक है, तो वो भी ध्यान रखना है, क्योंकि ये नेगेटिव मार्किंग से अब अगर बच गए तो ये क्रैक करना, SSC CHSL क्रैक करना थोड़ा आसान रहेगा। तो ये था टीयर वन के बारे में। अब हम टीयर टू में क्या-क्या पूछे जाएंगे, ये टीयर टू थोड़ा सा लेंदी है तो थोड़ा इसको थोड़ा ध्यान से समझ लेंगे हम लोग। टीयर टू में क्या इंक्लूड होगा, तीन सेक्शंस हैं और हर सेक्शन में दो मॉड्यूल हैं, तो यह ध्यान रखेंगे। इसमें तीन सेक्शन है। सेक्शन वन में क्या है, मॉड्यूल वन में मैथमेटिकल एबिलिटीज पूछा जाएगा, नहीं मैथ्स का एग्जाम होगा। मॉड्यूल टू में रीजनिंग एंड जनरल इंटेलिजेंस का एग्जाम होगा। उसके बाद सेक्शन टू में इसमें भी दो मॉड्यूल होंगे, दो, दो मॉड्यूल में एग्जाम होंगे, इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन, उसके बाद जनरल अवेयरनेस।
उसके बाद नेक्स्ट आएगा सेक्शन थ्री, इसमें पूछे जाएंगे कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट और skill test oblique typing test. तो देखिए, जहां तक हमारे जो एक्सपीरियंस का सवाल है, हमने ये देखा है कि हमारे जो पूर्व सैनिक हैं लगभग सब फेज सब सेक्शन में निकल जाते हैं, पास हो जाते हैं, और लास्ट में जो, जो जहां पे अटकने की बात होती है वो स्किल टेस्ट में हो जाता है। तो एक चीज ध्यान रखेंगे, आप जो अपना तैयारी कर रहे हो तो करते रहें, लेकिन स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट में टाइपिंग के ऊपर भी थोड़ा-थोड़ा ध्यान रखते रहें। टाइपिंग नहीं भी आ रही है, अभी सीखना शुरू किए हैं तो उस पर थोड़ा फोकस एक एक घंटा आधा आधा घंटा देके उसको समय, क्योंकि इसमें अभी टाइम है, इतना जल्दी ये कोई बैंकिंग एग्जाम नहीं है, इसमें भी इसमें सिलेक्शन होने में और इसका प्रोसेस होने में एक साल समय लग जाता है। तो आप इसको धीरे-धीरे आप प्रैक्टिस करते हुए छः महीने, चार महीने, छः महीने में अपना टाइपिंग स्पीड ला सकते हैं, एक सम्मानजनक स्थिति में ला सकते हैं। अब यहाँ क्या इन्होंने बोल रहा है कि it is mandatory for the candidates to qualify all the sections of tier two. तो टीयर टू के जितने भी सेक्शंस हैं पूरे को क्वालिफाई करना आपके लिए अनिवार्य रूप से जरूरी है, नहीं तो आप वहीं से सिलेक्शन से आउट हो जाते हैं। उसके बाद इसमें there will be negative marking of one mark for each wrong answer in section one, two and model one of section three. अब इसमें जो इसका जो पैटर्न है एक बार आपको क्लैरिटी के साथ दिखा देते हैं। अभी देखिए यहाँ जो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन सबसे पहले हमने देख लेते हैं टीयर वन और टीयर टू में एग्जाम। अब टीयर वन में जो भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो आपको साफ-साफ यहाँ दिख रहा है। टीयर वन में इंग्लिश लैंग्वेज पूछे जाएंगे, जनरल इंटेलिजेंस है और जनरल, जनरल इंटेलिजेंस मैथ्स के हैं और जनरल अवेयरनेस के हैं, ये हो गए। और उसके बाद हम आप इसमें अगर क्वालिफाई कर जाते हैं तो आप टीयर टू में स्विच हो जाएंगे। टीयर टू में आप देखिए सेक्शन वन है जिसमें कि मैथ्स और रीजनिंग पूछे जाएंगे एक सौ अस्सी नंबर के, एक घंटे का टाइम मिलेगा इसमें, एक एक घंटे का ईच में। उसके बाद नेक्स्ट है सेक्शन टू जिसमें कि आप यहां देख सकते हैं, यहां सब कुछ आपको एक बार आप इसको गो थ्रू कर लें, क्योंकि आप स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन आपको जरूरी है कि आपको स्कीम पूछा क्या जाएगा, कब कब पूछा जाएगा, किसमें आपको ज्यादा वेटेज देना है, किस तरीके से तैयारी करना है। आपका जब तक कि आप एक अपना एक इस हिसाब से अपना एक टारगेट नहीं बनाएंगे तब तक इसको अचीव करना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि ये आप देख सकते हैं इसको आपको अपनो अपना प्लान करना पड़ेगा हर चीज हिसाब से और तैयारी भी उसी हिसाब से करना। तो यहाँ आप देख सकते हैं सेक्शन वन, सेक्शन टू और सेक्शन थ्री का आप इसमें देख सकते हैं क्या इसमें किस हिसाब से इसमें एग्जाम्स लिए जाएंगे। अब ये हो गया। और detail syllabus in description box, बाकी जो है आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सिलेबस है। उसके बाद जब आप एग्जामिनेशन सेंटर को आप चूज करते हैं तो वहां पे आपको पूरे पहले आप जब नोटिफिकेशन को पढ़ते हैं तो उसमें आप एग्जामिनेशन किस कौन से रीजन से आपको भरना है, कौन से जोन से भरना है, वो आप सिलेक्ट कर लें। एक पेपर पे लिख लें कि आपको कौन सा आपके घर से नज़दीक कौन सा सेंटर है, ताकि जहां आपको सहूलियत है किसमें आप भरना चाह रहे हैं वो अपने चॉइस पहले एक वर्कआउट कर लें उसके ऊपर, तब जाके आप ऑनलाइन में बैठ के काम करें और उसको फिल करें।
तो ये था इंपॉर्टेंट अपडेट। आप बाकी जो चीज़ें हैं, आप सिंपली आप इसको जो नोटिफिकेशन है उसमें आप जाके पूरे डिटेल्स को आप इसमें खंगाल सकते हैं। बेसिक डिटेल्स हैं ये बस। और उसके बाद सिलेबस क्या है वो आपको देख लेना है। सिलेबस में बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको किस तरह से क्या क्या पूछे जाएंगे यहाँ पर पूरा विस्तार से इन्होंने दिया दे रखा है। अब देखिए जैसे जनरल नॉलेज में क्या पूछेंगे, क्वांट में कोई क्वेश्चंस क्या रहेंगे, उसमें क्या क्या पूछना है, आप एक बार सिलेबस को चेक कर लें, उसी हिसाब से अपना फोकस करें और उसी हिसाब से अपना तैयारी को ये करें, क्योंकि सिलेबस तो इसका आपको जो पढ़ना है, क्या पढ़ना है, आपको पता होना चाहिए कि आपका सिलेबस क्या है। सबसे पहले आपको सिलेबस के ऊपर फोकस करना है। तो ये हो गया हमारा SSC CHSL के बारे में। अब हम DEPENDENTS, इसमें DEPENDENTS भी फील कर रहे होंगे, लेकिन DEPENDENTS के लिए देखिए सरकार को भी चाहिए कि यहाँ पे DEPENDENTS के लिए कोटा मिले। आप मेरे बात से कहाँ तक सहमत हैं? आप अगर सहमत हैं तो कमेंट करें, क्योंकि सरकार को इसमें भी DEPENDENTS में DEPENDENTS के लिए कोटा मिलना चाहिए। अगर एक सर्विसमैन इसमें एलिजिबल नहीं है और वो चाह रहे हैं कि हमारे बच्चे इसके लिए, मैं नहीं करना चाह रहा हूँ, मेरे बच्चे इसमें फॉर्म फिलअप करें, उनको ये कोटा मिले, तो ये एक प्रावधान होना चाहिए सैनिकों सैनिकों के बच्चों के लिए। अब हम चलते हैं जो हमारे Manipal academy of higher education में DEPENDENTS के लिए क्या छूट है उसको देखते हैं। तो इनके वेबसाइट पे पहले चलते हैं और यहाँ देखिए Manipal academy of higher education, इनके वेबसाइट पे हम आ गए हैं। यहाँ पे आपको जो भी कोर्स करना है तो आपको यहाँ पे कोर्स का पूरा डिटेल्स मिल जाएगा। वहाँ पे आप जाके पूरे अंडर ग्रेजुएट हो, पोस्ट ग्रेजुएट हो, मास्टर्स करना है, जो भी आपको, जो भी पीएचडी करना है, जो भी कोर्स करना है, यहाँ पे आपको डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। आप एक बार वेबसाइट में जाएं। अब बात रहा कि यहाँ इस इंस्टीट्यूट में, इस इंस्टीट्यूट में आपको या छूट क्या मिलेगा वो देखते हैं। तो उसका आपके पास इसका जो लेटर है वो भी हम इसको अपने व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम चैनल में पोस्ट कर देंगे आपके रेफरेंस के लिए, ये इसको आप सेव करके रख सकते हैं। अब यहां देखिए, offer for wards oblique dependents of army personnel by Manipal academy of higher education. इसमें आप देख सकते हैं क्लैरिटी के साथ ये दिख रहा है, 50% of fee waiver for dependent children of personnel who have laid down their life in the line of duty. 50% तो उनके लिए है, उसके बाद 25% है किनके लिए, fee waiver for wards of retired oblique serving army personnel. तो 25% उनके लिए है, retired और सर्विंग आर्मी पर्सनल के बच्चों के लिए। तो यहाँ पे इसके अलावा भी जो फी वेवर है बाकी क्या चीज में है, 25% concession in on hostel fee for non AC double rooms etcetera. बाकी इनके, इनसे बात करने के लिए आप इनके ईमेल आईडी आपको दिख रहा होगा, वेबसाइट भी दिख रहा है। बाकी आप इनके वेबसाइट पे अगर जाते हैं तो वहां इनके कॉन्टैक्ट नंबर्स भी आपको दिख जाएंगे और कॉन्टैक्ट नंबर से इनसे आप बात कर सकते हैं और जानकारी इनसे प्राप्त कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर्स आपको इनके वेबसाइट पे ही क्लैरिटी के साथ मिल जाता है, तो आप वो देख लें। अगर इससे इस इंस्टीट्यूट से आपको कोई एजुकेशन प्राप्त करना है सोच रहे हैं तो या आप इनसे बात करके ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
तो ये था हमारे पास। अभी जो गवर्नमेंट जॉब्स जो हैं ज़्यादा, अभी चूंकि इलेक्शन का टाइम है तो आप समझ रहे हैं, तो अभी गवर्नमेंट जॉब्स ज़्यादा अपडेट नहीं आ पा रहे हैं, तो जितने आ रहे हैं हम सबको कोशिश कर रहे हैं कि जो भी आ रहे हैं उसको हम आपको अपडेट करें, साथ साथ में जो welfare अपडेट्स हैं उसको भी हम आपको सूचित करते रहें। अभी हम जो उत्तर प्रदेश के एम्पैनल्ड हॉस्पिटल्स हैं पूरे उत्तर प्रदेश के, उसको हम अपने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर देंगे, वहाँ आप इसको चेक कर सकते हैं। वहाँ आप जो टेलीग्राम चैनल पे आप जाएंगे, टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप देखिए अभी आज हमने जो बिहार के पूर्व सैनिक जितने भी E C H S empanelled hospitals of Bihar हैं उसको हमने आज पोस्ट किया था, ये आप देख सकते हैं E C H S empanelled hospitals of Bihar, वो हमने पोस्ट किया है। तो बाकी dgr वेजेस वाला अगर आप नहीं देखें तो उसको आप देख सकते हैं, जो भी है इसका पीडीएफ भी हम इसमें डाल देंगे। और उत्तर प्रदेश के जो E C H S empanelled hospitals हैं उसको इसको पोस्ट करने वाले हैं, जो भी पूर्व सैनिक हैं उसको वहाँ पे चेक कर लीजिएगा और वहाँ आप इसको सेव भी करके रख सकते हैं ताकि आप फ्यूचर के लिए काम आ जाएगा। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।